हेलो बच्चों, तो आज हमारा है डे नंबर फोर और आज हम पढ़ने वाले हैं Basic chemistry का पार्ट नंबर फोर। तो आपको मैंने इससे पहले वाले वीडियो में बता दिया था कि electronic configuration होता क्या है और electronic configuration का इंपॉर्टेंस क्या है, इसमें नीड क्यों पड़ी, आवश्यकता क्यों पड़ी, क्योंकि उसमें आपको बता दिया था electron से वैलेंसी पता करने की। जैसे जो electronic configuration था तो उससे हमने आपको वैलेंसी पता करनी बताई थी। अब अगर जो आपसे बोल दे कि उन्हीं इलेक्ट्रॉन्स को उनके ऑर्बिटल्स में भरिए, जैसे आपको अगर जो हम दे दें कि 24 नंबर क्रोमियम, इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास व फिर इनके ऑर्बिटलों में electron भरिए, 24 नंबर है ना, तो ये कैसे भरा जाएगा? सबसे पहले यहां पर आप लिखोगे यस यस लिख दो, फिर दो बार यस लिख दो, पी एस पी एस, फिर पी एस, यानी सबसे पहले यस यस एस, फिर पी एस पी एस, फिर उसके बाद में डी पी एस, फिर यहां पर दो दो बार लिखना है डी पी एस डी पी एस, फिर एफ डी पी एस, फिर यहां से एफ डी पी एस। अब यहां पर आप इसको नंबर, नंबर दे दो वन। सबसे पहले एक ही को देना है, जैसे यहां पर यस को दे रहे हो तो यस सिर्फ यस को ही दो, बाकी को छोड़ दो, बाकी ये सब नहीं है, मान लो ये सब नहीं है। एक दो तीन चार पाँच छः सात और ये आठ। अभी यस का हो गया। अब यहां पर पी पर शुरू कर दो, पी पर शुरू कर दो। अब यहां पर सोच लो कि यहां पर दो है यस का, तो यहां पर इसे कर दो। अब यहां पर फिर तीन चार पांच छह सात हो गए। अब यहां पर आपको डी को देखना है, यहां पर दो था, पी को दो दिया था तो यहां पर डी को हम तीन देंगे, three D four D five D six D. अब यहां पर एफ को दे दो, डी को तीन दिया था तो एफ को चार दे दो, फोर एफ फाइव एफ। अब यहां पर आप इसका electron भरना शुरू कर दो। ट्वेंटी फोर इलेक्ट्रॉन्स है ना, तो यहाँ पर, यहाँ पर एस में कितने electron रह सकते हैं? मैक्सिमम दो, यानी दो। पी में कितने? छह, फिर दो, फिर छह, फिर दो, कितने हो गए? अब यहाँ पर पूरे इलेक्ट्रॉन्स गिन लो, ये दो चार, चार और छह दस, दस आठ अट्ठारह, ठीक अट्ठारह हो गए। अब क्या करें, अब क्या करें, लेकिन अब भैया यहाँ पर ये आएगा, डी आ गया, फोर एस के बाद में थ्री डी। यहाँ पर ये कितने electron बाकी बचे हैं, अट्ठारह और छह। यहाँ पर ये कितने, चार, छह चार दस, और यहाँ पर ये आठ और दस, बीस हो गए, और बीस यहाँ पर चार, three D four, three D four electron. अब इसके हमें बाइकोस में भरना है electron. अब ये यहाँ पर समझ लो कि इतना सब नहीं है, ये सब भर गया। अब हमें इसके ऑर्बिटल्स में भरना पड़ेगा electron, ऑर्बिटल्स में भरना पड़ेगा। तो इसका लास्ट ऑर्बिटल्स कौन है, ये डी ब्लॉक है। अब डी ब्लॉक में उसके कितने ऑर्बिटल्स होते हैं, डी तो पूरा एक ब्लॉक है, लेकिन उसमें ऑर्बिटल्स कितने हैं, how many orbitals in D block. तो इसमें डी ऑर्बिटल्स हैं पांच, एक दो तीन चार और एक पांच, एक दो तीन चार पांच। अब यहां पर भर दो electron. सबसे पहले ये एक एक भरना है, एक एक, चार electron हो गए कंप्लीट। अब ये खाली हो गया, तब ये पूरा खाली का पड़ा, पड़ा रहेगा। अब आपको यहां पर इलेक्ट्रॉन्स को भरना आ गया होगा इसके डी उपकोष में, यानी डी ब्लॉक में कितने, फोर electron. अब यहां पर आप, आप दूसरे का भी कर सकते हो, जैसे आपने इसका किया, आपने इसका किया ट्वेंटी फोर का, थर्टी नंबर जिंक का करो, जो बताया है वही करना, पहले नंबर लेना, पहले पूरा का पूरा लिख देना, फिर बताओ। चलो जल्दी से कमेंट करो, बताओ कमेंट में बताओ कितने electron होंगे किस इसके बाईस कोक्स में। चलिए देख लेते हैं अब हम। तीस नंबर है, S S P S P S, फिर P S P S, D P S, D P S, F D P S, F D P S. Number कर दो, one two three four five six seven eight two three four five six seven थ्री फोर फाइव सिक्स और यहाँ पर फोर और यहाँ पर फाइव। अब electron भरना शुरू कर दो। इसमें कितने दो, इसमें कितने दो, इसमें कितने, इसमें कितने, इसमें कितने, इसमें इतने, और फिर यहाँ पर टेन। अब बताओ हो गया इसका पूरा, गिन लो, चार छः चार दस, दो बारह, छः अट्ठारह, दो बीस, बीस, और यहाँ पर ये दस तीस, तीस नंबर पर था, इतना हो गया। अब यहाँ पर देख लो इसका थ्री डी टेन कंप्लीट है। इसके बाह्य कोश में कितने electron, टेन electron. फटाफट इसके ब्लॉक में डाल दो, घर में डाल दो। एक दो तीन चार, एक दो तीन चार पाँच, ये डाला एक एक, पहले एक एक, कितना था वहां पर थ्री डी टेन, इसमें कितने electron पर गए पांच। और फिर यहाँ पर एंटी क्लॉक, ये हो गए electron भर गए। इतना समझ में आ गया ना, देख लो समझ लो एक बार, आ गया ना इसका। अब बताओ, चलो इसका बताना एक बार मुझे। बयालीस नंबर एमबी का है और आयोडीन का है तिरपन नंबर और एट्टी टू पीबी का। इसका मुझे बाह्य कोश में electron बताना कि कितने electron है इसके बाह्य कोश में, लिख लो, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो यहां पर आपने electron भरना सीखा और बैलेंसी भी आ गई आपको। अब इसके बाद में आता है बॉन्डिंग, कि ये जुड़ेंगे। बॉन्डिंग ये एक ऐसा होता है, बॉन्डिंग होता क्या है, what is the bond. Bond एक ऐसा कनेक्शन होता है, एक ऐसा लिंक होता है जिसके थ्रू ये दोनों दो या दो से अधिक कंपाउंड्स या फिर मॉलिक्यूल्स या फिर एटम्स जुड़े होते हैं, जिसके थ्रू जुड़े होते हैं। फॉर द एग्जाम्पल, अगर जो हम इसको पकड़े हैं तो इसको हम किसके थ्रू पकड़े हैं ये बताओ। इसके अंदर तो है इंक, इंक को हम किसके थ्रू पकड़े हैं, इस प्लास्टिक के ढांचे के थ्रू, क्योंकि ये पूरा का पूरा इसके अंदर बंद है, ठीक। तो ये होता है बॉन्ड। और बॉन्ड कितने प्रकार के होते हैं? बॉन्ड होते, होते हैं आपको तीन प्रकार के, ये आपको मिलेंगे तीन प्रकार के। एक होंगे इलेक्ट्रोवैलेंट, इलेक्ट्रोवैलेंट या फिर आयनिक बॉन्ड। आयनिक बॉन्ड, दूसरा कोवैलेंट बॉन्ड, और फिर तीसरा आता है लास्ट में कोऑर्डिनेट बॉन्ड। Coordinate bond. अब यहां पर इन बॉन्ड का मतलब क्या होता है, क्योंकि बॉन्ड एक कनेक्शन का थ्रू तो एक ही होता है ना। अब जैसे हमने मान लिया कि यहां पर ये कनेक्शन है, जैसे तुम लोग कनेक्शन बनाते नहीं हो ना, कनेक्शन बनाते हो तो यहां पर ये कनेक्शन होता है। अब इस कनेक्शन में क्या होता है, इस कनेक्शन में यह होता है इलेक्ट्रो या फिर आयनिक बॉन्ड में कि इसमें आपने पूरा का पूरा दे दिया, इसमें आपने पूरा का पूरा दे दिया, ठीक। जब इसको आपने पूरा का पूरा दे दिया तो दोनों ओर से दे दिया, दे दिया जाएगा। जैसे अब यहां पर इनके बीच में साझा नहीं होगा कि तू दुई हमें दियो दुई हम दीत है, ऐसा नहीं है। जिसके पास ज्यादा हुई वो कहे कि ले ले लो ना चाहिए, बस हमें अपने साथ रखो। फॉर द एग्जाम्पल अगर जो हम मान लें NaCl, तो ये सोडियम है प्लस चार्ज और Cl है निगेटिव। अब इसके पास है, इसके पास है एक ज्यादा, तो अब ये इसको दे देगा कि भैया ले लो, ले जाओ, हमको नहीं जरूरत है। इसने ले लिया और ये बन गया NaCl। तो इसमें इलेक्ट्रॉनों का डायरेक्ट ट्रांसफर होता है। एक ऐसा बंध जिसमें इलेक्ट्रॉन का स्थानांतरण होता है एक ओर से दूसरी तरफ से, यानी एक आयन से दूसरी आयन को इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर किया जाता है। तो ये हो गया इलेक्ट्रोवैलेंट या फिर आयनिक बॉन्ड। दूसरा होता है कोवैलेंट। कोवैलेंट में क्या होता है कि इलेक्ट्रॉन तो होते हैं, इलेक्ट्रॉन का बीच में धर दिया जाता है। जैसे अगर जो हम मान लें कि यहां पर H2O, H2O में क्या होता है, H के पास दो H आ गए, एक H ये, इसका इलेक्ट्रॉन ये रहा, बीच में O आ गया छह इलेक्ट्रॉन लेके, इसका एक इलेक्ट्रॉन ये रहा। अब यहां पर एक H और आ गया। अब इसमें क्या हुआ कि इन्होंने यहां से धर दिया दो इलेक्ट्रॉन, यहां से फिर धर दिया, दोनों का मिल गया।
तो अब ये क्या हो गया, इनका हो गया डुबलेट कंप्लीट और इनका भी हो गया डुबलेट कंप्लीट। लेकिन ऑक्सीजन का अब यहां पर क्या होगा, ऑक्टेट कंप्लीट हो गया, पर electron अभी बीच में धरे हैं, ये किसी के हैं नहीं, ना ही किसी के बाप के हैं electron. ये इस electron को यहां पर बीच में रख दिया गया है, कहा गया है कि जब जरूरत पड़ी तब तुम भी दिखा देना कि हमारे पास है इतना 2 रुपया, हमारे पास है 8 रुपया, मिल लो कभी। तो ये हो गया। अब यहां पर जो कोऑर्डिनेट बॉन्ड होता है, कोऑर्डिनेट बॉन्ड में क्या होता है कि जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, electron डायरेक्ट ही एक तरफ से दूसरी तरफ दे दिया जाता है। फॉर एग्जाम्पल, इतना समझ में आ गया ना यहां तक के। अब यहां पर जो कोऑर्डिनेट बॉन्ड होगा उसमें electron कोई एक ही देगा। जैसे बेबी सोना तुम्हारा रिचार्ज करा दूं, बेबी रिचार्ज करा दो, तो अब यहां पर क्या हुआ कि उसमें रिचार्ज कराया एक तरफ से, पूरी बात करी है, रात भर लगे रहो, hello hi baby how are you. तो यहां पर पूरे के पूरे लगे हैं रात भर और इन्होंने दे दिया पूरा का पूरा electron, फाइनल हो गया electron इनकी तरफ से पूरा का पूरा खत्म हो गया। जैसे अब अगर जो हम तुम्हें बात करें कि तुम्हारे पास 1 रुपया भी नहीं है, दूसरा पहुंचा चल मेरे साथ, बोले 1 रुपया भी नहीं है, तो वो क्या कहेगा, चिंता नहीं करने का, मैं हूं, मैं तेरे को कुल दूंगा, कुछ भी तेरा नहीं जाता, तू सिर्फ मेरे साथ साथ चल। तो उसने क्या किया कि उसने पूरा का पूरा दे दिया। जैसे अब यहां पर सीओ सुना है, CO carbon monoxide, carbon monoxide में क्या होता है कि पूरा का पूरा electron ऑक्सीजन ही दे देता है, क्योंकि इनके पास है भैया सिर्फ 4 electron, ऑक्सीजन के पास है सिर्फ 6 electron. अगर जो यहां पर ये मान लो कि दो दो की है करता है बॉन्डिंग, तो इसके पास बचे रह जाते हैं 4। अब ये 4 क्या करेगा, और इसके पास बचे रहते हैं 2, या फिर ये अगर जो 2 दे दे या फिर इनसे ये पूरा ले ले, तो ये कहता है कि ये लो ले लो मेरा, मेरे को कोई जरूरत है नहीं, तो इसलिए दे दिया, इसका हो गया कंप्लीट। अब यहां पर ये बॉन्डिंग इसी तरह से होती है। और जो कोवैलेंट बॉन्ड होते हैं, कोवैलेंट बॉन्ड में आपको 3 तरह से मिल जाएंगे। जनरली ये जो कोवैलेंट बॉन्ड होते हैं वो जनरली आपको मिलेंगे ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में।
ये जो केमिस्ट्री है ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री, तो इसमें बॉन्डिंग का तो चक्कर दोनों में होता है, बस फर्क इतना है कि जो इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री होती है तो उसमें ज्यादा कर 99.9% इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में 99.9% कौन सा बॉन्ड होता है, आयनिक बॉन्ड। तो इसमें क्या होता है, इसमें पूरा का पूरा 99% होता है आयनिक बॉन्ड। लेकिन जब कोवैलेंट बॉन्ड आ जाते हैं, अब यहां पर देख लो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में ये है 1 और ये है 2 number organic chemistry. Organic chemistry में क्या होता है, यहां पर पूरा का पूरा ये समझ लो कि 99.9% कोवैलेंट बॉन्ड, यहां पर कोवैलेंट बॉन्ड हो गया। लेकिन अब ये जो होता है कोऑर्डिनेट बॉन्ड, अब ये तो ना तो धोबी का कुत्ता ना घर का ना घाट का, बात समझ रहे हो ना, धोबी का कुत्ता ना घर का ना घाट का। अब ये तो भैया दोनों में मिल जाते हैं, ऑर्गेनिक में भी मिल जाते हैं और इनऑर्गेनिक में भी मिल जाते हैं कभी कभी। ज्यादातर आपको नहीं मिलेंगे, ज्यादातर आपको यही दोनों मिलेंगे, आयनिक या फिर कोवैलेंट। लेकिन अब ये समझ लो ये एक एक्सेप्शन है, धोबी का कुत्ता ना घर का ना घाट का, तो ये आपको इसमें मिल जाएंगे। अब यहां पर ये बॉन्डिंग, बॉन्डिंग आपको समझ में आ गई होगी, ले सकते हैं आप स्क्रीनशॉट। अब इसके बाद में Basic chemistry का सबसे जरूरी पार्ट आ गया है रिएक्शन। रिएक्शन होता कैसे है, what is the reaction, अभिक्रिया है क्या। रिएक्शन, अभिक्रिया। रिएक्शन का मतलब एक ऐसा मतलब समझ लीजिए कि जैसे पुरानी चीजों का नया चीजों में बनना। लेकिन रिएक्शन दो तरह से हो सकते हैं आपको। रिएक्शन में आपको चेंज मिलेगा, चेंज मिलेगा, और वो चेंज आपको दो तरह से मिल सकते हैं, या तो फिर फिजिकल चेंज होगा, फिजिकल चेंज, या फिर केमिकल चेंज। फिजिकल चेंज या फिर केमिकल चेंज। अब इस फिजिकल चेंज में क्या होता है, रिएक्शन, ये, ये समझ लीजिए कि ये भी एक रिएक्शन है, फिजिकल चेंज भी, केमिकल रिएक्शन भी एक रिएक्शन ही है। पर लेकिन फिजिकल रिएक्शन में एक जरूरी बात होती है कि उसे हम, जैसे अगर जो हम मान लें कि इसको हमने ऐसे यहाँ से तोड़ दिया, इसको तोड़ दिया, भी तोड़ा नहीं है पर मान लो, मान लो कि हमने इसे तोड़ दिया और इसे हम फिर बाद में फेविकोल से जोड़ दें, तो ये हो गया फिजिकल रिएक्ट, फिजिकल चेंज, यानी एक ऐसा परिवर्तन जिसको हम पुनः दोबारा प्राप्त कर सके उसी रूप में, तो ये हो गया फिजिकल चेंज। लेकिन जब केमिकल चेंज होता है ना, तो केमिकल चेंज में दोबारा वो चीज नहीं बनती है। फॉर एग्जाम्पल, अगर जो आपने पेट्रोल को जला दिया तो पेट्रोल दोबारा आपको रिसाइकिल होकर नहीं मिलेगा। बात समझ रहे हो ना कि अगर जो आपने पेट्रोल को जला दिया तो पेट्रोल दोबारा नहीं मिलेगा, मोम को आपने जला दिया तो मोम दोबारा आपको नहीं मिलेगा, पैराफिन। तो ये होता है केमिकल चेंज। और केमिकल चेंज में, केमिकल चेंज में आपको बहुत सारी चेंजेस मिलेंगी। जरूरी हमारे लिए सिर्फ यही है केमिकल चेंज, हमें पढ़ना है केमिकल रिएक्शन में केमिकल चेंज, क्योंकि अभिक्रिया में क्या होता है कि जनरली ये होता है कि पुराने बंधों का टूटना और नए बंधों का बनना। जिसे अब यहां पर हम लिख लें कि destroying of the old bond and make a new bond is called a reaction. Destroy of old bond and make a new bond, new chemical bond is called chemical reaction. पुराने बंधों का टूटना और नए बंधों का बनना ही केमिकल रिएक्शन कहलाता है। और जो केमिकल रिएक्शन होते हैं वो अलग-अलग टाइप्स में होते हैं, या तो फिर वो जुड़ेंगे या फिर वो टूटेंगे, या तो फिर जब कोई बड़ा भारी आ जाएगा ना, जैसे कोई अमीर आ जाएगा तो उसको ससुरा लात मार के हटा देगा और उसकी जगह पर वो बैठ जाएगा।
और अगर जो जुड़ेंगे तो उसमें से निकलेगी ऊष्मा, अगर जो टूटेंगे तो उसको देने पड़ेगी ऊष्मा। इन्हीं के आधार पर अब आपको रिएक्शन के आपको टाइप्स पढ़ना पड़ेगा। तो हमारा जो Basic chemistry होता है वो यहाँ पर होता है खत्म। तो अब हम कल से शुरू करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, आपका हमारा होगा रिएक्शन, सिर्फ केमिकल रिएक्शन। तब तक के पढ़ते रहें।